हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही YouTube channel SMII पे। और इस चैनल में हम आपके लिए Latest investment ideas भी लेके आते हैं और आपको नए नए स्टॉक्स पे रिकमेंडेशन भी देते रहते हैं। इस कंपनी पे आज बहुत ही बड़ी LATEST NEWS निकल कर आ रही है, उसको हम डिटेल में डिस्कस करने जा रहे हैं। और IRCTC announces stock split and the share prices surges to a new high. तो आप देख सकते हो इस स्टॉक में बहुत ही बड़ी पॉजिटिव न्यूज़ निकल कर आ रही है। इस न्यूज़ को हम डिटेल में स्टडी करेंगे और इसके जो क्वार्टर वन के रिजल्ट्स भी आ चुके हैं उनको भी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे और इस कंपनी के फाइनेंशियल भी हम जानेंगे और देखेंगे कि इस कंपनी की आने वाले टाइम में किस तरह की परफॉर्मेंस रह सकती है। आज इस स्टॉक में बहुत ही बड़ी तेज़ी भी देखी गई है। तो सारे डिटेल हम एक एक करके डिस्कस करने जा रहे हैं, आप अंत तक हमारे वीडियो को ध्यान से सुन लीजिएगा। पर सबसे पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे फटाफट सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। आपको यदि आज की हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक बटन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। सो आइए आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले इसकी जो LATEST NEWS है उसको डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। तो आप देख सकते हो the board of the Indian Railways Catering and Tourism Corporation that is IRCTC has today recommended the proposal for subdivision of the split of the company's one, uh, share of face value of rupees 10 each into the 5 equity shares of the face value of rupees 2 each, subject to the approval of the Ministry of Railways, shareholders and the other approvals. तो आप यहाँ पे देख सकते हो इस कंपनी ने बहुत ही बड़ी अनाउंसमेंट कर दी है और ये जो कंपनी है एक शेयर के बदले 5 शेयर देने जा रही है। ये अपने स्टॉक को स्लिप, स्प्लिट करने जा रही है। ये बहुत ही बड़ी न्यूज़ है, but this is subject to the approvals which will be taken later on and the ex date will be announced later on. The shares of the IRCT today surged to a new high of rupees 2727 and it has been increased by nearly 5% on a BSE. तो आप देख सकते हो स्प्ल-, STOCK SPLIT की न्यूज़ के बाद इस स्टॉक में बहुत ही बड़ी तेजी भी देखी गई है। और IRCT has said that the stock split will help to enhance the liquidity in the capital market and widen the shareholder base and make the shares affordable to its small investors. तो आप देख सकते हो ये जो कंपनी है STOCK SPLIT इसलिए करने जा रही है क्योंकि इससे कंपनी की लि-, लिक्विडिटी भी बढ़ेगी और कैपिटल मार्केट में लिक्विडिटी इंक्रीज होगी और इस कंपनी का जो मार्केट का बेस है, शेयर होल्डर का बेस है, वो भी इंक्रीज होगा और इस कंपनी के जो शेयर्स हैं they will be quite affordable to the investors.
तो आप देख सकते हो इस कंपनी के जो शेयर होल्डर्स हैं उनको बहुत ही बड़ा फायदा होने जा रहा है और उनके जो शेयर्स हैं वो मल्टीप्लाई होने जा रहे हैं। एक शेयर के बदले पाँच शेयर मिलेंगे, तो आप देख सकते हो यदि आपके पास दस शेयर है तो आपके जो है पचास शेयर हो जाएंगे। तो यहाँ पे शेयर जो है वो पाँच के फैक्टर के साथ मल्टीप्लाई होने जा रहे हैं। आइए आगे बढ़ते हैं, आगे इस काम जो कंपनी की कमेंट्री देख लेते हैं। The IRCT expects the process to be completed within three months from the date of the receipt of the approval from the Ministry of Railways Government of India. तो यहाँ पे आप देख सकते हो इस सारे प्रोसेस को तीन मंथ का टाइम जो है वो लग सकता है। The authorised share capital will remain same at rupees two hundred fifty crore while the split number of the shares will increase to a new figure. तो इसके जो न्यू शेयर्स हैं they will increase by five multiples, but इसकी जो टोटल कैपिटल है, शेयर कैपिटल है, that will remain same. The IRCT has also hit the capital market in the October 19 and the IPO was a huge hit among the retail investors. तो जैसे हम इस कंपनी के स्टॉक की हिस्ट्री देख लेते हैं तो इस कंपनी का जो आईपीओ आया था that was in the October 2019 and ये बहुत ही सक्सेसफुल रहा था और रिटेल इन्वेस्टर ने इसको बहुत ही बड़ा जो रिस्पॉन्स भी दिया था। The issue price of the multi bagger stock was rupees three hundred and twenty. तो आप देख सकते हो इस कंपनी की जो इशू प्राइस थी that was three hundred twenty per share and the investors have been rewarded handsomely. तो आप यहाँ पे देख सकते हो जिसने इसका आईपीओ में लिया हुआ था ये स्टॉक, तो उनको आज बहुत ही बड़ा मुनाफा हो रहा है क्योंकि इस शेयर की प्राइस बहुत ही बढ़ गई है। The government holds 67.40% stake in the railway company. तो आप देख सकते हो इस कंपनी के में जो मेजर स्टेक होल्डर हैं वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है। The IRCT is the only entity authorized by the Indian Railways to provide the catering services, online railway tickets and packaged drinking water at the railway station and train in the India. तो आप देख सकते हो ये जो कंपनी है मेजर सर्विस प्रोवाइडर है इन द इंडियन रेलवेज। अब हम आगे बढ़ेंगे और जैसे हमने देखा है इस कंपनी के बोर्ड की जो मीटिंग भी हुई थी तो उसमें इसने कंपनी के जो क्वार्टर वन फाइनेंशियल ईयर 22 के रिजल्ट्स हैं वो भी डिस्कस किए थे। And the IRCTC has also said that in the June quarter its net profit from the continuing operation was 82 crores against the loss of 24.6 crore from the last year same quarter earlier. तो आप देख सकते हो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे इस कंपनी की जो क्वार्टरली इनकम है बहुत ही बड़ी ग्रोथ शो कर रही है। तो लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में इस कंपनी को 24.6 करोड़ का लॉस हुआ था, बट इस बार इस कंपनी ने 82.5 करोड़ का मुनाफा कमाया हुआ है। The revenue from the operations rose to 257 crore as compared to 156 crore in a year ago period. तो यदि हम इस कंपनी के रेवेन्यू देखें तो वो भी बहुत ही अच्छी फिगर के साथ इंक्रीज कर गया है। लास्ट ईयर सेम पीरियड में इस कंपनी का जो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन था दैट वाज 156 करोड़ और इस बार ये बढ़ के 257 करोड़ हो गया है। यहाँ पे भी बहुत ही बढ़िया ग्रोथ देखी जा रही है।
The internet ticketing revenue witnessed a sharp rise of 300% to rupees 149 crore from the tourism category and the revenue has been more than double to rupees rupees 7 crore. तो यहाँ पे आप देख सकते हो इस कंपनी की इंटरनेट जो टिकटिंग रेवेन्यू है वो भी बहुत ही बढ़िया इंक्रीज कर गया है, थ्री परसेंट से भी ज़्यादा इंक्रीज कर दिया है to rupees hundred and forty nine crore. और इस कंपनी का जो रेवेन्यू है वो भी डबल से भी ज़्यादा हो गया है। और आप देख सकते हो इसके क्वार्टर वन के जो रिजल्ट्स हैं बहुत ही पॉजिटिव निकल कर आ रहे हैं। अब इस शेयर की हिस्ट्री देख लेते हैं इस कंपनी के। The IRCTC share has been increased by 18% over the past one month, while the investors betting that the company will benefits as the restrictions are on the movements are lifted. जैसे कि आपको पता है लास्ट ईयर हमारे देश में कोविड पेंडेमिक भी आया था, सेकंड वेव भी आई थी मार्च अप्रैल में इस साल। तो उसके बाद अब जैसे जैसे इकोनॉमिक रिकवरी हो रही है, रेलवे भी जो है वो रिकवरी कर रही है और अपनी जो रेलवे की जो ऑपरेशंस हैं वो भी इम्प्रूव हो रहे हैं, रिकवर हो रहे हैं। इसलिए आने वाले टाइम में इस कंपनी को इकोनॉमिक रिकवरी का बहुत ही बड़ा बेनिफिट हो सकता है, ऐसा मानना है investors का। इसलिए वो इस कंपनी में अपना पैसा लगा रहे हैं। अब हम इस कंपनी की जो और डिटेल चेक करेंगे, पहले इसकी प्राइस की परफॉर्मेंस देख लेते हैं। तो आज के दिन ये जो स्टॉक है 0.97% नीचे गया है, करेक्ट हुआ है। तो ये जो स्टॉक है twenty six hundred sixty three point seventy rupees पे क्लोज हुआ है। अब हम आगे बढ़ेंगे, इसका चार्ट पैटर्न देखेंगे। पहले इस स्टॉक में बहुत ही बड़ी तेज़ी देखी गई थी और ये जो स्टॉक है 2700 के लेवल को भी क्रॉस कर गया था, लेकिन बाद में इसमें प्रॉफिट बुकिंग भी आई है और इसलिए इसमें कंसोलिडेशन भी देखी गई है। अब हम आगे बढ़ेंगे, इसका पास्ट वन फाइव डे का डाटा देख लेते हैं। तो पास्ट फाइव डे में इसमें बहुत ही बढ़िया पॉजिटिव रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं। आप देख सकते हो 3.64% के रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं। और यदि हम इसका सपोर्ट लेवल ढूंढें तो इसका जो है 2550 के अराउंड सपोर्ट प्राइस निकल कर आ रहा है। आजकल ये जो स्टॉक है इसने अपना हायर लेवल जो बना लिया है सपोर्ट लेवल, तो आजकल इसका जो सपोर्ट लेवल है वो 2675 के आसपास निकल कर आ रहा है। और ये जो स्टॉक है अपने इसी लेवल के अराउंड ही आजकल ट्रेड कर रहा है। और इसका जो चार्ट पैटर्न है बहुत ही बुलिश निकल कर आ रहा है। यदि हम इसकी एक मंथ की परफॉर्मेंस देखें तो यहाँ पे भी बहुत ही बड़ी तेज़ी देखी जा रही है। और एक मंथ में आप देख सकते हो इस स्टॉक में 17.53% की तेज़ी जो है वो देखी जा रही है। और इसका जो चार्ट पैटर्न है ये भी बहुत ही पॉजिटिव ट्रेंड शो कर रहा है। यदि हम पास्ट सिक्स मंथ की परफॉर्मेंस देखें तो यहाँ पे 55.49% के रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं। और इसका जो चार्ट पैटर्न है ये भी बहुत ही बुलिश ट्रेंड शो कर रहा है और कंटिन्यूसली ग्रोथ शो कर रहा है। यदि हम ईयर टिल डेट का डाटा देखें तो यहाँ पे 84.34% के रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं, बहुत ही पॉजिटिव रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं। और इसके जो स्टॉक की प्राइस है कंटिन्यूसली राइज कर रही है।
यदि हम पास्ट वन ईयर का डाटा देखें तो यहाँ पे 94.63 परसेंट के रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं और इसका जो चार्ट पैटर्न है ये भी बहुत ही बढ़िया एक्सपोनेंशियल ग्रोथ शो कर रहा है। यदि हम all time and five year का डाटा देखें that is this stock has risen by nearly 241 percent. तो आप यहाँ पे देख सकते हो इस स्टॉक ने बहुत ही बढ़िया मल्टी बैगर रिटर्न्स दिए हैं, क्योंकि इस कंपनी की जो लिस्टिंग हुई थी दैट वाज इन 2019। तो आप देख सकते हो दो साल के टाइम के कम पीरियड में भी इसने बहुत ही बढ़िया मल्टी बैगर रिटर्न्स दिए हुए हैं। तो ये जो स्टॉक है अपने इन्वेस्टर्स को बहुत ही बढ़िया रिटर्न्स दे रहा है। अब हम इस कंपनी की फाइनेंशियल ग्रोथ देख लेते हैं। जून 20 से लेके जून 21 तक का डाटा हमारे पास अवेलेबल है। तो जून 20 में इसका जो रेवेन्यू था दैट वाज 131 करोड़। सितंबर में यहाँ पे डाउन ट्रेंड देखने को मिला और इस कंपनी का रेवेन्यू 88 करोड़ रह गया। लेकिन उसके बाद दे, आप देख सकते हो मार्च 21 तक इस कंपनी के रेवेन्यू में बहुत ही बड़ी ग्रोथ देखी गई है और इसका जो रेवेन्यू है वो बढ़ के सब मार्च 21 में 338 करोड़ हो गया है। लेकिन जून 21 में यहाँ पे डाउन ट्रेंड देखने को मिल रहा है और इस कंपनी का जो रेवेन्यू है वो 243 करोड़ हो गया है। जीरो ऑन जीरो बेसिस पे बहुत ही बढ़िया ग्रोथ निकल कर आ रही है, लेकिन आप देख सकते हो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे यहाँ पे थोड़ा डाउन ट्रेंड भी देखने को मिल रहा है। ऐसा इसलिए देखा जा रहा है क्योंकि कोविड की सेकेंड वेव के अकॉर्डिंगली यहाँ पे डाउन ट्रेंड देखने को मिल रहा है। यदि हम नेट प्रॉफिट का डाटा देखें तो जून 20 में आप देख सकते हो इस कंपनी का net profit was minus twenty four crore, लेकिन आप देख सकते हो जून 21 में इस कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो बढ़ के 82 करोड़ हो गया है। पहले सितंबर तक बहुत ही बढ़िया इंक्रीज देखने को मिला था, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे आप देख सकते हो इस कंपनी की जो लेटेस्ट नेट प्रॉफिट है क्वार्टर का, दैट इज जून 21 का, वहाँ पे डिक्रीजिंग ट्रेंड भी देखने को मिल रहा है। अब हम इस कंपनी का SHAREHOLDING पैटर्न देख लेते हैं। जो प्रमोटर्स हैं they are holding sixty four, sixty seven point four percent stake in this company. F I Is are holding eight point zero seven percent stake in this company. D I Is are holding eleven point twenty nine percent stake in this company and the public is holding nearly thirteen point twenty six percent stake in this company. तो बहुत ही मिक्स SHAREHOLDING पैटर्न यहाँ पे निकल कर आ रहा है। अब हम इस कंपनी का SHAREHOLDING का ट्रेंड देख लेते हैं। पहले प्रमोटर्स का ट्रेंड देख लेते हैं। तो जून 21 में promoters that is the government of India was holding nearly 87.4% stake, लेकिन जून 21 में यहाँ पे जो government of India that is holding 67.4% stake in this company, यहाँ पे रिडक्शन देखने को मिल रही है। तो आप देख सकते हो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अपने स्टेक को ऑफलोड कर रही है। यदि हम एफ आई आईज का डाटा देखें ये बहुत ही बढ़िया पॉजिटिव ट्रेंड शो कर रहा है। जून 20 में आप देख सकते हो F I Is were holding zero point seventy seven percent stake in this company और जून 21 में ये बढ़ के 8.07% हो गया है। यहाँ पे बहुत ही बढ़िया मल्टीफोल्ड इंक्रीज देखने को मिल रहा है। यदि हम डी आई आईज का डाटा देखें यहाँ पे भी इंक्रीजिंग ट्रेंड देखने को मिल रहा है। जून 20 में D I Is were holding 1.35% stake in this company और जून 21 में D I Is are holding 11.29% stake in this company. तो यहाँ पे भी मल्टीफोल्ड इंक्रीज देखने को मिल रहा है। यदि पब्लिक का डाटा देखें तो यहाँ पे भी इंक्रीजिंग ट्रेंड देखने को मिल रहा है। जो पब्लिक है that was holding 10.49% stake in this company in the June 20 and June 21 में ये पब्लिक जो है that is holding nearly 13.26% stake in this company. तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो डी आई आईज हैं, जो पब्लिक है एंड एफ आई आईज हैं, they are increasing their stake in this company, but the government of India is reducing its stake in this company. ये भी एक पॉजिटिव इंडिकेशन है। यदि हम इस कंपनी का ओवरऑल स्टॉक का एनालिसिस करें तो this is a very very strong performer, क्योंकि इसकी जो पास्ट परफॉर्मेंस है that is very very strong. So this is a stock with consistent financial performance, quality management and strong technical momentum indicating good good investor enthusiasm. तो जो INVESTORS हैं वो इस स्टॉक में बहुत ही बढ़िया एंथुजियाज्म शो कर रहे हैं। Its price is showing the bullish momentum because it is trading above the short, medium and long term moving averages. It is also trading near its 52 week high and it has also outperformed the Nifty 50 returns in the last 1 month and it has given nearly 17% returns in the last 1 month. तो आप देख सकते हो ये जो स्टॉक है फाइनेंशियली बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्टॉक निकल कर आ रहा है और इसके जो TECHNICALS हैं वो भी बहुत ही बुलिश निकल कर आ रहे हैं। आने वाले टाइम में ये जो स्टॉक है बहुत ही बढ़िया रिटर्न्स दे सकता है क्योंकि इसका STOCK SPLIT भी होने जा रहा है and its price will be now affordable to its investors. तो इस, इस कंपनी में आप लॉन्ग टर्म के लिए बने रहें तो आपको बहुत ही बढ़िया रिटर्न्स मिल सकते हैं, पर इसमें आप लंप सम इन्वेस्टमेंट ना करें एंड सिप के थ्रू ही थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी इसमें ऐड करते रहें। जब बाई ऑन डिप्स करें तो आपको आने वाले टाइम में बढ़िया रिटर्न्स मिल सकते हैं। एंड में हम आपका थैंक्स कहते हैं, आपने हमारे वीडियो को सुना और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक बटन भी प्रेस कर दीजिएगा। We will come again with a new video and new investment idea.